Hello friends, welcome back to another video. इस वीडियो में हम हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो हिमाचल प्रदेश के प्रीवियस ईयर के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं और आपके आने वाले एग्जामिनेशन की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है, चाहे वो आपका फिर एलाइड का एग्जामिनेशन हो या हाई कोर्ट का या कोई सभी क्लरिकल या पटवारी एक्सेट्रा का एग्जामिनेशन हो, सभी एग्जामिनेशन की दृष्टि से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं? What is the study of coin called? तो सिक्कों के अध्ययन को कहते हैं मुद्राशास्त्र। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, मुद्राशास्त्र कहते हैं सिक्कों के अध्ययन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी के पुरातात्विक अवशेषों की खोज निम्नलिखित में से किस विद्वान ने की थी या किस विद्वान का उसमें योगदान रहा? Which of the following scholar contributed to the discovery of the archaeological remains of Hampi? तो हम्पी के पुरातात्विक अवशेषों की खोज में colonel Colin Mackenzie, John Marshall, Alexander Greenlaw, इन तीनों का ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट होगा, ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 130, how many Tirthankaras were there in Jainism? Jain धर्म में कुल कितने तीर्थंकर थे? तो जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर थे। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, 24। जैन धर्म के पहले तीर्थंकर जो थे फर्स्ट, उनका नाम था ऋषभदेव। ऋषभदेव उनका पहला नाम था, जो पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव। इन्हें आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है, आदिनाथ। अगर लास्ट और 24वें तीर्थंकर की बात करें तो उनका नाम महावीर है, महावीर जैन। महावीर जैन जो है 24वें तीर्थंकर थे, ट्वेंटी फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली रेलवे लाइन कब बिछाई गई? When was the first railway line laid in India? पहली रेलवे लाइन बिछाई गई थी भारत में 1853 को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, 1853 में पहली रेलवे लाइन बिछाई गई थी भारत में, लॉर्ड डलहौजी के टाइम में, लॉर्ड डलहौजी के टाइम पीरियड में। ओके, और जो पहली रेल चली थी वो चली थी मुंबई से थाने तक। Okay, Mumbai to Thane, total 33.8 kilometre का डिस्टेंस कवर किया था जो फर्स्ट ट्रेन चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? Who was the political guru of Mahatma Gandhi? सभी को पता है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा। ये तो सभी को पता है कि महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, लेकिन गोपाल कृष्ण गोखले के पॉलिटिकल गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले के पॉलिटिकल जो राजनीतिक गुरु थे उनका नाम था महादेव, महादेव गोविंद रानाडे। ओके, महादेव गोविंद रानाडे जो है गोपाल कृष्ण गोखले के पॉलिटिकल गुरु थे। सरदार पटेल, इन्हें लौह पुरुष की कहा जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया, लौह पुरुष। ये भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। ओके, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर या उप प्रधानमंत्री थे भारत के पहले, और यही होम मिनिस्टर भी थे, भारत के पहले home minister Sardar Patel. Question बनता है यहाँ से कि सरदार पटेल, वल्लभ भाई पटेल को सरदार जो नाम है ये उपाधि किसने दी थी? तो आपको पता है एक बारदौली, बारदौली सत्याग्रह लीड किया था सरदार पटेल ने गुजरात में। इसकी सक्सेस के बाद जो है महात्मा गांधी ने, एम के गांधी ने सरदार पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। उसके बाद उस गांव की महिलाओं ने उन्हें सरदार कहना शुरू किया था, लेकिन उपाधि दी थी महात्मा गांधी ने। कंफ्यूज नहीं होना है कि महिलाओं ने दी थी या महात्मा गांधी ने। तो महात्मा गांधी ने ओरिजिनली सरदार पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? The Ghadar party was organised by, तो गदर पार्टी के संस्थापक थे लाला हरदयाल। इनके साथ एक और मेंबर भी थे, उनका नाम था सोहन सिंह भकना। ओके, सोहन सिंह भकना भी इनके सह संस्थापक थे, लाला हरदयाल मेजर थे। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, लाला हरदयाल। ये एक क्रांतिकारी पार्टी थी, रिवोल्यूशनरीज की पार्टी थी एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेरी इजी, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? When did the quit India movement started? Quit India movement start हुआ था 1942 एडी को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन को लीड किया था और इसमें नारा दिया था करो या मरो, करो या मरो। शुरुआत हुई थी इसकी 8 अगस्त 1942 से, और शुरुआत कहाँ से हुई थी? यह हुई थी मुंबई के ग्वालियर टैंक से। ओके, ग्वालियर टैंक से, Gwalior tank. Question number 71 है, प्लासी का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? The battle of Plassey was fought in the year. Plassey का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में लड़ा गया था, 1757। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। प्लासी का युद्ध हुआ था रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच में, सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला के बीच में ये युद्ध हुआ था, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव की जीत हुई थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये युद्ध जीता था, प्लासी का युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज के संस्थापक थे, founder of Arya Samaj was, तो आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती थे। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, स्वामी दयानंद सरस्वती। इन्होंने सन 1875 को आर्य समाज की स्थापना की थी मुंबई में।
Okay, option में राजा राम मोहन रॉय का नाम दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। राजा राम मोहन रॉय को आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया। इन्होंने ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी, ब्रह्मो समाज की स्थापना सन उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठाईस में। सन 1828 में इन्होंने ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी और अठारह सौ उनतीस में इन्होंने सती प्रथा का उन्मूलन किया था। सती प्रथा का उन्मूलन, जब सती प्रथा का उन्मूलन हुआ था उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? Lord William Bentinck. Lord William Bentinck थे उस समय गवर्नर जनरल। ऑप्शन में ईश्वर चंद्र विद्यासागर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व है मॉडर्न हिस्ट्री के। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने इनका जो एक इम्पोर्टेंट काम है, सन 1856 में इन्होंने विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, विधवा पुनर्विवाह, पुनर्विवाह अधिनियम का प्रस्ताव रखा था 1856 में। ओके, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम के पक्षधर थे ये। लास्ट क्वेश्चन है आज का, when did Dandi march started on? Dandi march कब प्रारंभ हुआ? दांडी मार्च जो है ये 12 मार्च 1930 से आरंभ हुआ था और 6 अप्रैल 1930 तक चला था। ओके, 12 मार्च को ये शुरू हुआ था साबरमती से, साबरमती से जब स्टार्ट किया था उस समय 79 इनके साथ अनुयायी थे। टोटल 241 मील ये पैदल चले थे और ये यात्रा टोटल जो है 24 दिन की थी, 24 डेज की। 12 मार्च को चले और 6 अप्रैल उन्नीस सौ को ये यात्रा खत्म हुई थी। यात्रा कर क्यों रहे थे ये, इस यात्रा, ये इस यात्रा का दांडी मार्च का मकसद क्या था? तो इसका मकसद था नमक सत्याग्रह करना। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने नमक के ऊपर टैक्स लगाया था उसके खिलाफ आवाज़ उठाना। नमक सत्याग्रह के नाम से भी दांडी मार्च को जाना जाता है। 6 मई 1930 को महात्मा गांधी ने समुद्र तट के किनारे नमक बनाकर जो है, जो नमक कानून का उल्लंघन किया था, नमक कानून तोड़ा था। और 6 अप्रैल 1930 को ही उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। ओके, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था 6 अप्रैल 1930 को। ओके, इसके बाद 5 मई को इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा। Okay, so that's it for today. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो ठीक लगी आपको तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं if you are new. Telegram आपने ज्वाइन नहीं किया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहाँ से आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much.